भारत एक ऐसा देश जिसे संतों की भूमि कहते।
भगवान को साकार रूप में हमेशा एकाग्र होके मन में बिठाए रहना चाहिए, मनन करते रहना चाहिए। हमेशा भगवान की सेवा में, पूजा में, नाम में, गुण रूप लीला में लगे रहना चाहिए। लेकिन एकाग्र रहेंगे तो, एकाग्र मीन्स पूरे कंसंट्रेशन के साथ, पूरे एकाग्रता के साथ।
भगवान कह रहे मन में और कुछ मत दो। और अगर समझ में नहीं आता है कि मन का कैसे एकाग्रता भगवान के साथ जोड़े, तो कभी गोपियों की दशा पे जाइए। गोपी जो गोपीजन है, कल ब्रजजन आए थे, उनके रिश्तेदारों को जो स्त्रियां उनको गोपीजन बोलते हैं ना। तो गोपियां कैसे भगवान को मन में बिठा के चलती थी, रहती थी, उनकी कथा सुना करिए। हमेशा भगवान के चिंतन में, मनन में, मनोरथ में, आज माखन कौन सा वाला खिलाऊं कान्हा को, कौन सा वाला बना के रखूं ताकि मेरे घर में वो आए और मैं उसका दर्शन करूं, और फिर झूठ मूठ का उलाहना लेके फिर से यशोदा के घर में जाऊं और फिर से दर्शन करूं, और कब वो गैया लेके मेरे रास्ते से जाए तो फिर से दर्शन करूं, और फिर छत पे खड़ी रहती थी कि कब वापिस आए तो फिर से दर्शन करूं। मन कहीं और नहीं जाता था, सिर्फ और सिर्फ एकाग्रता उसी सागर साकार रूप में लगा रहता था। अब इनको कौन सिखाए, कौन समझाए, सभी तो वेल एजुकेटेड है। क्या है? वेल एजुकेटेड है। ड्रेस भी इतना सुंदर रहता है कि देख के लगेंगे कोई स्वर्ग से कोई पड़ी और परिंदा आया है, इतना सुंदर ड्रेस रहता है उनका, इतने सफेद रहते। और ज्ञान कितना रहता है? निराकार जैसा ज्ञान रहता है, बस निराकार है भगवान। मैं तो हूं, मेरा बाप लाल लाइट है, अंडा है, ऐसे बोलते। ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। अगर हम है तो पिताजी भी ऐसे ही हमारे जैसे। तो भगवान कहते हैं कि मैं साकार रूप में हूं, मेरा चिंतन मन अपना एकाग्र करो और मुझे देखो, मेरी सेवा करो, जैसे गोपियों ने किया, अनेक अनेक शुद्ध भक्तों ने किया और मुझे प्रकट भी किया है, मुझे प्राप्त भी किया है, और प्राप्त ही नहीं, मैं उसका नौकर भी बना हूं। क्या बना हूं? मैं इसी महाराष्ट्र का कुछ एग्जाम्पल देता हूं आपको। भक्ति क्या चीज है जिसके लिए भगवान तड़पते हैं, भक्त क्या वो रोग है जिसके लिए भगवान को दवाई खानी पड़ती है। महाराष्ट्र के एक संत हुए, हरि बोल, आगे बैठ के बातचीत नहीं प्लीज, हरे कृष्णा बोले, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। भगवान कृपा करते तो कुछ मुख से निकल जाता है, मुख पे भगवान बैठ के बुलवाते हैं जीभ से, तो कृपा रखिए थोड़ा सा।
इसी महाराष्ट्र के अंदर एक भक्त हुए, उनका नाम था एकनाथ, संत एकनाथ। एकनाथ का अर्थ यह भी होता है कि एक ही नाथ, उसका एक ही मालिक है, एक ही नाथ है। हम सब अनाथ हैं, हम सब अनाथ हैं। कैसे? क्योंकि हमारे पास भगवान नहीं है। जिसके पास भगवान नहीं है वो अनाथ है, समझिए। कैसे समझिए? जिसके पास माँ बाप नहीं उसको क्या बोलते हैं? अनाथ। भैया हम लोग के पास जो माँ बाप है वो छोड़ के जाने वाला है। कितनों का तो छोड़ के चला गया है बीच में ही, कितनों का तो इतने में चला जाते हैं, कितने का तो जब गर्भ में होते तभी चले जाते। तो हम सब अनाथ हैं। सनाथ करने वाले एक ही है, भगवान कृष्ण। तो उनके माता पिता भगवान के शुद्ध भक्त होने के कारण उनका नाम रखा था एकनाथ। और उनके जीवन में भी ऐसा ही था, एक ही नाथ थे, भगवान कृष्ण, विट्ठल, भगवान विट्ठल, भगवान विट्ठल जो कि कृष्ण के रूप हैं। तो भगवान विट्ठल उनके घर में उन्होंने बड़ा विग्रह रखा था। हम लोग विट्ठल जी से जो महाराष्ट्र में रहते हैं उनसे सीखना चाहिए। सीडी मिलता है विट्ठल जी का चरित्र का, फिल्म का सीडी मिलता है, वो देखना चाहिए। हम लोग क्या देखते हैं? सास भी कभी बहू थी है ना, सास भी कभी, और पता नहीं क्या क्या है। हम तो पच्चीस साल हो गए ना थिएटर का मुंह देखा ना ये। तो एकनाथ जी घर में विट्ठल जी को पूजते थे, रोज भोग लगाते थे, खिलाते थे और भजन गाते थे। और गाते गाते कई बार ऐसा होता था कि उनको भूख प्यास कुछ नहीं, बस उधर सो जाते थे। इतना प्रेम में आ जाते थे, अष्ट विकार होता था, रोते रोते गला रुंध जाता था, थर थर कांपने लग जाते थे, जमीन पे छटपटाने लग जाते थे, बेहोश हो जाते थे दोनों पति पत्नी। और फिर ना भूख है ना प्यास है, जब उठते थे तो फिर से भगवान का सेवा भजन करते थे। इतना प्रेम, इतना निष्ठा, इतना सेवा, ऐसे अनन्य भक्त देख के भगवान विट्ठल अपना रूप बदला, वहां रहा नहीं गया, वैकुंठ हिल गए, लक्ष्मी को बताया ही नहीं और बस निकल गए। लक्ष्मी जी पूछते रहेगी कहाँ जा रहे हैं, बस आ रहा हूं, बताया ही नहीं कहाँ जा रहा हूं, और सीधा महाराष्ट्र आ गए। और एक नाथ के घर में एक हुलिया बनाया, क्यों दोनों पति पत्नी थे, संतान नहीं थे। एक नौकर का हुलिया बनाया और मराठी भाषा बोला। क्या बोला? मराठी भाषा, आमची मुंबई।
है ना। लेकिन प्रेम से, जबरदस्ती नहीं। कुछ लोग जबरदस्ती सबको बुलवाना चाहते, ऐसे ऐसे नेता हैं देश में, जबरदस्ती करना चाहते, और उनकी बुद्धि भी ऐसी है, वो ये कहलाना चाहते मी मराठी। मैं थोड़ा साफ कर रहा हूं यहाँ पे, मी मराठी होता नहीं मेरे ज्ञान के अनुसार, बुद्धि के अनुसार। क्योंकि होता है कि मी आत्मा, मी जीवात्मा, हम लोग जीवात्मा हैं और परमात्मा के अंश है। मराठी हमारी भाषा होती है। मराठी क्या है? हम लोग फॉर्म भरते हैं ना, उसमें लिखते हैं which language you known, कौन सा लैंग्वेज जानते हैं, तो लिखते हैं हिंदी, इंग्लिश, मराठी, गुजराती। लेकिन संसार में ऐसे चलन है, हम गुजराती है, हम मराठी है। अरे तुम भाषा है क्या? तुम भाषा हो क्या? है ना। यूपी वाले को बोलते हैं भैया है। अरे भैया बहुत रेस्पेक्ट की चीज है, बड़े भाई को बोलते हैं भैया, अब उसको बोलते भैया है तू, समझ गए क्या? ये सब चालाक लोगों की चालाकी है। परत दर परत जब ज्ञान से समझेंगे तो सब साफ साफ दिखेगा। तो खैर उसमें नहीं जाना है, थोड़ा सा मैं ज्यादा समझ जाए तो अच्छी बात है। सब पढ़े लिखे लोग हैं, देश दुनिया चलाते हैं, है ना, उन तक मैसेज पहुंच जाए तो बड़ी अच्छी बात है। आप सब समझ जाए तो बड़ी अच्छी बात है। आज के बाद ये मत बोले मैं गुजराती हूँ, गुजराती हमारी भाषा है। क्या गुजराती ये भी मत बोलिए कि मैं गुजरात का हूं, ये बोलिए मैं भारत का हूं, मैं कृष्ण का हूं। क्यों अपने आप को संकीर्ण बनाते हो, छोटा बनाते हो? बड़ा बनाओ ना। सारी भूमि गोपाल की और हम गोपाल के, ऐसा बोलो ना। बोले मेरे बाप का तो है ये पूरा, ऐसा बोलो ना। सारी भूमि गोपाल की और हम गोपाल के। अरे पूरा दुनिया गोपाल जी का है और हम लोग गोपाल के हैं ना। लेकिन कम बुद्धि के कारण, अज्ञान के कारण हम बहुत संकीर्ण बना लेते, या फिर अपना खाना पीना राजनीति करने के लिए बना लेते, ताकि उनका ऐश्वर्य बना रहे, लोगों को गुमराह करते रहते, दुख देते रहते। तो भगवान ने अपना रूप बनाया, कैसा? एक नौकर का रूप बनाया और मराठी बोलना सीखा, मराठी भाषा, और उनके घर में नॉक नॉक किया। मेरी मराठी अच्छी नहीं है, फिर भी मैं प्रयास करूं। मुझे, मैं रहता यहाँ हूं, ये महाराष्ट्र ने मेरा कर्म भूमि है।
जन्मभूमि हमारा पटना है, बिहार। मैं नहीं बोलता मैं बिहारी हूं, मैं नहीं छोटा नहीं करूं अपने आप को, मैं ये बोलता हूं मेरा जन्मभूमि पटना है, बिहार है, जहां शुद्ध गंगा जी बहती है और उसमें हमने इतने नहाए हैं जितने आप सब ने बोला नहीं होगा। हर दिन गंगा जी में चार घंटे रहते थे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो मैं सबको यही बोलता हूं कि मैं, कोई हमें पूछते प्रभु जी आप कहाँ के हैं, कई लोग बोलते हैं आप साउथ इंडियन दिखते हो, है ना। फिर ये भी बोलते हैं आपका हिंदी बहुत साउथ इंडियन जैसा नहीं, एक्सेंट। तो मैं पूछते हूँ, उनका जिज्ञासा रहता है कि आपका कहाँ के हो आप, तो मैं बोलता हूँ मैं गोलोक का हूँ। कहाँ का हूँ? बैकुंठ का हूँ। और एक गलत नहीं बोल रहा हूँ, सारे जीव, जब बाप का घर गोलोक है, बैकुंठ है, तो बेटा का घर कहाँ हो सकता है? एड्रेस तो वहीं का होना चाहिए ना। लेकिन भाई जब ज्ञान रहेंगे तब तो, अज्ञान के कारण हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हमारा घर संतोष भवन में है। संतोष भवन में है, शांतिपुर में है, लेकिन ना संतोष है ना शांति है। घर संतोष भवन में है, शांतिपुर में है, ना तो संतोष है ना शांति है। किसी किसी का घर मीरा रोड में है, लेकिन मीरा जैसे कोई नहीं है। थोड़े से भक्तों को छोड़ के और कोई मीरा जैसे नहीं। मीरा रोड में बहुत सुंदर मंदिर है राधा गिरधारी जी का, शांति नगर में। थोड़े से भक्त हैं, लेकिन बाकी सब वो मीरा को जहर देने वाले जैसे, मीरा को जहर देने वाले जैसे। लेकिन जहर बुरा नहीं होता, जहर अपना कोई जहर दे तो समझना भगवान जरूर मिलेंगे। अपना कोई अगर जहर देता है तो समझना भगवान जरूर मिलेंगे। मीरा को अपने लोग ने जहर दिया था, बराबर, भगवान मिले कि नहीं? और मीरा तो जहर समझ के, उसमें तुलसी था, भगवान का महाप्रसाद समझ के पी गई थी। भक्त को ये शरीर छूट जाएगा उसका चिंता नहीं होता, क्योंकि ये शरीर छूटने के लिए मिला है। ये शरीर का उपयोग क्या है? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
ये शरीर छूट कभी जाएगा मालूम नहीं, तो इस छूटने से पहले हरि नाम का पहाड़ जमा कर दो ताकि आपको भगवत धाम प्राप्त हो जाए। भगवान श्री खंडिया के नाम से अपना नाम रखा, श्री खंडिया। क्या नाम रखा? श्री खंडिया। और भगवान उनके दरवाजे पे खटखट किया। वो लोग भगवान की आरती कर रहे थे दोनों पति पत्नी। खटखट सुना तो दरवाजे पे संत एक भक्त है, सरल है। आरती हो गई, दरवाजा खोला तो देखा एक छोटा सा दस बारह साल का बच्चा, धोती पहना हुआ, गंजी गमछा, जो नौकर का रूप रहता है, खड़ा है और निवेदन कर रहा है दोनों हाथ जोड़ के। और ऐसा स्वरूप बना है जैसे पंद्रह दिन से कुछ खाया पिया नहीं है, मुंह सूखा है, बाल सब बिखरे हैं, एकदम नौकर, पक्का नौकर। तो संत एकनाथ महाराज ने, पत्नी ने देखा कोई बच्चा है खड़ा और उस कांप रहा है, निवेदन कर रहा है, मला काही काम पाहिजे। देखिए मेरी मराठी पे मत जाइए, मैं कोशिश कर रहा हूं। मला काय काम पाहिजे, मिलतील काय, मुझे कुछ काम चाहिए, मिलेगा क्या? I want some job, please you can give me. इसके आगे और भाषा नहीं, पंजाबी आती है थोड़ी थोड़ी। तो जब एकनाथ और उनकी पत्नी ने देखा कि ये बच्चा कांप रहा है भूख के मारे और नौकरी के लिए निवेदन कर रहा है, उनको संतान भी नहीं थे, और भक्त हृदय करुणा दया ममता से भरा रहता है, सबको अपना अपने जैसा समझते, सब में कृष्ण का दर्शन करते हैं। तो तुरंत ही उनकी पत्नी ने कहा आप अंदर आ जाओ, आपको मैं अभी अच्छा भोजन भगवान का प्रसाद देता हूं, आपको नहाने की व्यवस्था करता हूं, आपको अच्छे कपड़े देता हूं, और जब तक आपको काम नहीं मिलता यहीं रहो, यहीं आप मेरे साथ आप भी भगवान का भजन करो। अब एंट्री तो हो गए अंदर। अब भग, पहले खिलाया उनको भगवान का प्रसाद, खूब प्रेम से खा रहे हैं और बीच बीच में असली रूप निकाल के देखते भी हैं ये लोग क्या करते, आनंद ले रहे। वो लोग फिर भी कोई भी काम घर का करते तो विठल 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 विठल, एक सेकंड के लिए भी रुकते नहीं। जय जय विठल विठल साउंड, जय जय विठल विठला माझा पांडुरंग विठला। आप गाओ प्रभु, आप गाइए दो मिनट।
माझा पांडुरंग विठ्ठला।
जय विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला माझा विठ्ठल पांडुरंगा,
हरे कृष्णा हरि बोल।
जय जय विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला
माझा विठ्ठल पांडुरंगा। जय जय विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला माझा विठ्ठल पांडुरंगा।
जय जय विठ्ठल
विठ्ठल विठ्ठला माझा विठ्ठल पांडुरंगा।
तो निरंतर विठ्ठल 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 हर काम कर रहे, जय हरि विठ्ठल जय हरि विठ्ठल जय हरि विठ्ठल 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 विठ्ठल। और अपना हर काम में मन हमेशा उनके साकार घर में मूर्ति बनाया था पूरा छह फुट का भगवान का, विठ्ठल का। विठ्ठल ऐसे ठाट से खड़े हैं ना, विठ्ठल गए आप लोग कभी पंढरपुर? ठाट से खड़े, ऐसे कोई खड़ा होता है ना ठाट से, ऐसे खड़े भगवान। और सबको दर्शन देते, चरण दर्शन भी वहां मिलता और छूने भी मिलता है अगर वहां के सुबह के मंगला आरती में जाएंगे तो। तो ऐसे आनंद के साथ, और जब वो भजन गाते थे उनको भोग लगा रहे और भाव से नाचते थे दोनों पति पत्नी। भगवान थोड़े से पीछे, वो यहाँ खड़े हैं, भगवान यहाँ खड़े होके खूब आनंद से देखते थे, कैसे मुझे प्रेम करते हैं मेरे भक्त, कैसे मुझे मेरे लिए अपना जीवन लगा दिया है, ना ही मुझे देखा है ना ही मैं इनको कुछ दिया है, सिर्फ इन्होंने साधु संत महात्मा और ग्रंथों से सुना है और इनको पक्का विश्वास है, निष्ठा है कि भगवान है, विट्ठल है, आनंद देंगे, आनंद कंद धन है। और भगवान के दोनों नेत्रों से धारावाही जैसे गोदावरी नदी उनके आंखों से ही निकली है, ऐसे भगवान रोते रहते थे। और जब वो घूमते थे भगवान पूरे घूम के कुछ काम करने लग जाते थे, क्योंकि अब घर के सदस्य हो गए तो ये किसी को पता नहीं चले कि मैं भाव में रो रहा हूं, दिख जाएंगे तो सब आनंद चला जाएगा। और भगवान कुछ न कुछ काम में लग जाते थे, फिर गमछा से पोंछ के ठीक हो जाते थे। और आई और बाबा बुलाते थे उनको, क्या बुलाते थे? जो सबके आई और बाबा है, माँ पिताजी है, परम पिता परमेश्वर है, अब एक भक्त को माँ बाप बुला रहे हैं। और फिर थोड़े दिनों के बाद एक नाथ जी की पत्नी ने अपने पति देव महाराज से, पति परमेश्वर जी से, ये भक्तों के सद्गुण है कि पति को परमेश्वर कहते हैं, लेकिन जो भक्त नहीं अभक्त है वो पति को क्या बोलते हैं?
क्या बोलते, परमेश्वर होगा तू कहीं और का, परमेश्वर होगा तू कहीं और का, यहाँ तो तू मेरा नौकरी है, मेरे पिताजी ने खरीदा है तेरे को पांच लाख में, दस लाख में। क्या क्या है, पांच दस लाख में खरीदा है, अब जीवन भर मेरी नौकरी कर, जो मैं बोलूं वही सुना कर। कई लोग बोलते कलयुग क्या है, कलयुग कैसा होता है, कलयुग में कलयुग दिखता कैसा है। अगर कलयुग देखना है ना तो आसपास में देख सकते हैं। अगर बच्चा आपका बात नहीं सुनता समझना कलयुग है। पत्नी अगर पति की बात नहीं मानती समझना कलयुग है। गुरु अगर चेला बनाया और चेला गुरु को काम पे लगाता है, कान उसका फूकता है, तो समझना कलयुग है। पहला के जमाने में गुरु चेले का कान फूकते थे, कुछ मंत्र देते थे, बोले कान फूका गया अब उसका रहता था। लेकिन आजकल चेला गुरु का कान फूकता है, चेले के हिसाब से गुरु चलते, तो ये कलयुग है। तो भैया पति परमेश्वर अब धीरे धीरे लगभग क्या लगभग जैसे गंगा जी गंदी हो गई, लुप्त हो रही जमुना जी, ऐसे परमेश्वर जी भी लुप्त हो रहे धरती वाले। अब खाली ऊपर वाले हैं, क्योंकि वो तो हमेशा रहते हैं। मेरा निवेदन है, अगर आप उनको अपना पति मानते हैं, भगवान के अग्निकुंड और बहुत सारे समाज के सामने फेड़े लगाए हैं, तो परमेश्वर नहीं तो कम से कम पति देव तो रहना चाहिए। पति को देवता की तरह तो रखिए, कम से कम उनकी सेवा करिए। इससे पति और माता पिता की सेवा से भगवान बहुत प्रसन्न होते। जो अपने पति की सेवा नहीं करते और माता पिता की सेवा नहीं करते हैं, वो कभी भगवान को प्रसन्न नहीं कर सकते, कभी भी नहीं। हम लोग जो फैमिली प्लानिंग करके माँ बाप को छोड़ दिया है गांव में या फिर वृद्धाश्रम में और खूब आनंद लूट रहे हैं, तो समझ लेना या तो नरक में जाएंगे या तो फिर से माँ के गर्भ में जाना है। कम से कम इतना करना कि माता पिता को जैसे आपकी सेवा करके बड़ा किया, ऐसे ही उनकी सेवा करके उनका अंतिम संस्कार तक साथ में रहिए, उनका अंतिम संस्कार तक उनके साथ में रहिए, ताकि उनको गति मिले ऊंची, कम से कम स्वर्ग लोक को जाएं। नहीं तो नरक मिलता है, नरक। और नरक का ऑफिस है पितृलोक, जहां पितृ रहते हैं, उनको तर्पण देना पड़ता है। लेकिन जो बाप माँ बाप को सेवा नहीं किया और तर्पण भी नहीं देते, नरक का ऑफिस पितृलोक है। उनके माता पिता पितृलोक में लटके रहते, उनको किधर गति नहीं मिलता, क्योंकि बच्चे उनके तर्पण नहीं करते हैं। माँ बाप उनको कर्ज करते हैं, उनको हमेशा उनके घर में क्लेश रहता है, दुख रहता है, मलिनता रहता है, वो ताप से तपते रहते, दुखी परेशान रहते। और ज्यादा लोग ऐसे ही है, माँ बाप की सेवा भूल गए। तो इस प्रकार से विट्ठल जी को दोनों पति पत्नी ने, श्री खंडिया जी को एक एक नाथ और उनकी पत्नी ने, धर्म पत्नी ने विचार करके बोला अब रख लो, अपना बच्चा भी नहीं है, ये बहुत सुनता है, बिना कहे सब काम कर लेता है। उनको क्या पता ये तीनों लोक का स्वामी है, ये अंतर्यामी है, ये सभी कारणों का कारण है, मैं इनको ही पूछता हूं, इनके आनंद में जी रहा हूं। तो भगवान सब कुछ उनके उठ के उठने के पहले ही कर देते थे। उन दिनों घर को गोबर मिट्टी और गोमूत्र से लीपा जाता था, सब करके पानी भर के, पानी कुएं से लाना पड़ता था, सब करके रख देते थे, उनका नहाने का जगह सब कुछ। तो उनको बहुत आनंद हुआ, ये भले भगवान ने बच्चा नहीं दिया, लेकिन ये भगवान ये हमें ऐसा बच्चा भेज दिया, अपने बच्चों से भी ज्यादा आनंद दे रहा है। तो दोनों ने तय करके उनको रख लिया घर में, और उनकी बड़ी सेवा, नौकर जैसा नहीं रखा उन्होंने, अपने पुत्र जैसा रखा। पहले उनको प्रसाद भगवान का भोग देते थे, फिर खुद खाते थे दोनों जन। और भगवान को इतना आनंद होता था जब वो उनको कीर्तन अर्चन भोग सारा कुछ, इतना आनंद हो रहा था। भगवान बारह साल तक वहां रह गए। कितने साल? बारह साल रह गए लक्ष्मी जी को छोड़ के। हम लोग लक्ष्मी के बिना बारह सेकंड नहीं रह सकते, सबको एकदम हजार हजार का चाहिए। कैसा चाहिए? अरे छोटे छोटे बच्चे हैं ना, दस पंद्रह साल के, वो भी लक्ष्मी पहचानने लगे। लक्ष्मी के लिए घर में से चोरी करते, माँ बाप के खीसे में से निकाल लेते, करते हैं। आप लोग को अनुभव है ना? क्यों? उनको मालूम है लक्ष्मी से क्या क्या होता है। अब उनको इतना आनंद हो रहा था, इतना आनंद हो रहा था, विट्ठल जी को धन्यवाद करते थे, आपने हमें मेरा धन्य कर दिया जीवन, आपकी सेवा अर्चना है, आपका पूजन कीर्तन भजन महाप्रसाद है। अब एक बच्चा नहीं था, वो भी घर में भेज दिया है।
आप देख रहे थे परम पूज्य श्री मधुमंगल दास जी महाराज के सानिध्य में श्रीमद् BHAGWAT KATHA का विशेष प्रसारण। ये कार्यक्रम निरंतर चलता रहे, जन जन तक हरिनाम पहुंचता रहे। भगवान श्री जगन्नाथ, बलदेव एवं सुभद्रा जी अपने स्वयं के स्थान में विराजमान हो सके। इसके लिए आप सभी दानदाताओं से अनुरोध है कि इस परम पवित्र कार्य में ज्यादा से ज्यादा सहयोग देकर भगवान की कृपा एवं प्रेम प्राप्त करें। हरे कृष्ण।